फिर से आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को मैं लेकर आया हूँ HbA1c test, जिसे ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन भी कहते हैं। ये टेस्ट मैंने इस पूरे वीडियो में बहुत अच्छे से हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में एक्सप्लेन किया है। हिंदी वाले स्टूडेंट हिंदी में समझ लीजिए, इंग्लिश वाले इंग्लिश में, दोनों लैंग्वेजेस में नोट्स इसमें प्रोवाइड किए। पीडीएफ आप मुझसे डायरेक्ट कॉन्टेक्ट करके ले सकते हो। प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह मैं आप लोगों के लिए बहुत सारी वीडियो लाता रहूँगा। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग HbA1c test क्या होता है। देखिए, HbA1c test that used to measure the amount of glycated hemoglobin which is present on blood. देखो हिंदी में समझो, HbA1c test एक विशेष प्रकार का टेस्ट है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं यहाँ तक, जिसका इस्तेमाल रक्त में उपस्थित ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन की मात्रा का पता लगाने के लिए किया जाता है। HbA1c test का हम पता लगाते हैं कि ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन कितना है। याद रखिएगा, इसमें कभी ऐसे शुगर का पता नहीं लगाते हो कि शुगर कितनी है क्या है, वो मैं आपको अभी आगे बताता हूँ उस चीज़ के बारे में। हम मेन चीज़ डिटेक्ट कर रहे हैं, डायबिटीज़ के लिए लगाते हैं इसको मेनली, पर हम इसमें ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन को काउंट करेंगे। अब ऐसा करते क्यों है, देखिए, glycated haemoglobin which is present on the surface of RBC, ठीक है, blood cell, it form when glucose is attach to the RBC. ये कब बनता है? ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन जो कि आरबीसी की सतह पर पाया जाता है। जब ग्लूकोज आरबीसी से जुड़ता है तब ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन का निर्माण होता है। देखो, ग्लूकोज जब आरबीसी से जुड़ेगा तब बनेगा आपका ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन। इसका मतलब ये हुआ जितना ज़्यादा ग्लूकोज आरबीसी से जुड़ेगा उतना ज़्यादा ही ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन बनेगा। तो क्यों ना हम ग्लूकोज को काउंट ना करके ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन को काउंट कर लें, और ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन से क्या पता लग जाएगा कितना ग्लूकोज है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट चीज, by HbA1c test can detect before three month sugar level in blood. इस टेस्ट की सहायता से इस्तेमाल करके रक्त में उपस्थित तीन महीने पुरानी शुगर का पता लगाया जा सकता है। अब आप बोलोगे सर शुगर क्यों क्यों ना नाप ले, भाई शुगर को कर लोगे टेस्ट, कोई प्रॉब्लम नहीं, बट शुगर आपको आज की स्थिति में कितनी आपकी बॉडी में शुगर है वो पता लगाएगी। आरबीएस रैंडम ब्लड शुगर एक टेस्ट होता है जिसमें ग्लूकोज का टेस्ट करते हो, उससे हम ये केवल ये पता कर सकते हैं कि आज की स्थिति में अभी मेरा ग्लूकोज कितना है। आप उससे ये नहीं डिटेक्ट कर पाते कि पिछले तीन महीने पहले कितना था। तो ये जो ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन है, हमने देखा कि ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन जब बनता है जब ग्लूकोज जुड़ता है। अब ये ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन आरबीसी के पास तीन महीने तक रहता है। अब हम उसमें पता कर पाते हैं कि कितना ज़्यादा ग्लूकोज है, तो हम ग्लूकोज की मॉनिटरिंग करते हैं। मॉनिटरिंग का मतलब होता है कि तीन महीने से मरीज के शरीर में कितना ग्लूकोज बढ़ रहा है, कम हो रहा है, बढ़ रहा है, कम हो रहा है, उस चीज़ को हम इस टेस्ट के थ्रू डिटेक्ट कर सकते हैं। I hope कि चीज़ समझ में आई होगी आपको ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन क्यों कहते हैं, ठीक है। HbA1c test को ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन भी कहते हैं।
इस टेस्ट में ग्लाइकोटेड हीमोग्लोबिन, ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन का पता लगाते हैं क्योंकि ये आरबीसी की सरफेस पे जुड़ता है और इसके बनने का कारण ये है कि जब ग्लूकोज जुड़ेगा तब ग्लाइकेटेड बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट चीज पे बढ़ता हूँ, पर्पस ऑफ द टेस्ट, ये क्यों किया जाता है, कारण क्या है, ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन से आप क्या क्या चीज़ पता कर सकते हो, HbA1c test के द्वारा क्या क्या पता कर पाते हो, पर्पस क्यों करते। मॉनिटरिंग ऑफ डायबिटीज़, डायबिटीज़ का पता लगाने के लिए किया जाता है। आपको पता अभी बोला मैंने कि पुराने तीन महीने शुगर बढ़ रही है बढ़ रही है, तो हम डायबिटीज़ का इससे पता कर सकते हैं, मॉनिटरिंग कर सकते हैं, ग्राफिंग कर सकते हैं। Use to detect pre diabetes, pre diabetes का मतलब क्लियर है, डायबिटीज़ का ही पर होने वाली है, ठीक है। मान लीजिए तीन महीने से ऊपर नीचे ऊपर नीचे शुगर जा रही है, पहले नहीं जाती थी, तो मैं उसके द्वारा ये पता कर सकता हूँ कि भाई इसे डायबिटीज़ होने वाली है, अभी हुई नहीं है, ठीक है। यदि मरीज को डायबिटीज़ होने वाली है तब इस टेस्ट के द्वारा पता लगाया जा सकता है। It help to determine which type of drug may be needed. देखो इस टेस्ट के द्वारा यह पता लगाया जा सकता है कि मरीज को कौन सी दवाई देना है। ऐसा क्यों बोला मैंने भाई, देखो ग्लूको मान लीजिए HbA1c का टे, टेस्ट में HbA1c का लेवल बहुत ज़्यादा जा रहा है, तो उस हिसाब से मैं हैवी मेडिसिन चलाऊंगा, पेशेंट को हैवी मेडिसिन प्रोवाइड करूंगा। यदि उस उस HbA1c का टेस्ट नॉर्मल है तो फिर नॉर्मल टाइप की मेडिसिन प्रोवाइड करूंगा, और अगर नहीं है तो उसे मेडिसिन ही नहीं दूंगा। तो मैं ड्रग्स के बारे में, मेडिसिन पेशेंट को देने के बारे में सोच सकता हूँ। इस टेस्ट को लगाने के बाद मैं ईजिली समझ पाऊँगा कि कौन सी मेडिसिन पेशेंट को इफेक्टिव होगी। नेक्स्ट चीज़ पे बढ़ते हैं हम लोग। When HbA1c test done, ये टेस्ट कब किया जाता है, कब करना है हमें, ये टेस्ट कब करवाना चाहिए। देखो HbA1c test कब होता है, ड्यूरिंग द डिजी, जब हमें चक्कर आए तो, ठीक है। अब चक्कर यार शुगर लेवल बढ़ रहा है, कम हो रहा है, तो डेफिनेटली डिजीनेस फील हो गई सही। हार्ट प्रॉब्लम, हृदय की यदि कोई प्रॉब्लम है तो हम इस चीज़ के थ्रू डिटेक्ट कर पाते हैं। Before any major major surgeries, यदि कोई सर्जरीज के लिए पेशेंट जाना है तो पहले पेशेंट को देखना पड़ेगा कि भाई इसको डायबिटीज़ तो नहीं है, और डायबिटीज़ का पता लगाने के लिए हम इस टेस्ट को करते हैं, ठीक है। कंटिन्यू हेडेक, यदि सर में दर्द कंटिन्यूसली बना रह रहा है, सर में बहुत ज़्यादा दर्द है, तब भी इस टेस्ट को हम लगा सकते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा डिजीनेस, हृदय, हार्ट फेलियर, हार्ट डिसीज़ में और बिफोर एनी मेजर सर्जरीज के पहले कंटिन्यू हेडेक में अपन इस टेस्ट को करते हैं। Normal range of HbA1c, HbA1c की सामान्य मात्रा क्या होती है? नॉर्मल कंडीशन में चार से छः परसेंट HbA1c का रेट आता है, तो चार से छः परसेंट अगर आता है तो आप नॉर्मली HbA1c आपका है रिपोर्ट में। यदि प्री डायबिटिक हो तो सेवन टू एट परसेंट, यदि आपका HbA1c सात से आठ आठ परसेंट के समथिंग आ रहा है तो आप इस चीज़ को समझ सकते हो कि मरीज को डायबिटीज़ होने वाली है, हुई नहीं है। और यदि वो हाईली डायबिटिक पेशेंट है तो आठ से नौ परसेंट HbA1c की मात्रा आएगी, तो आप ये समझ सकते हो कि मरीज को बहुत ज़्यादा डायबिटीज़ हुई है। तो याद रखिएगा नॉर्मल कंडीशन में चार से छः परसेंट होता है, प्री डायबिटिक में सात से आठ परसेंट होता है, हाईली डायबिटीज़ में आठ से नौ percent H B A one C देखा जाता है। नेक्स्ट पेज पे बढ़ते हैं हम, decrease level of H B A one C. यदि HbA1C की मात्रा कम हो जाए तो हमें क्या दिक्कतें हो सकती है डिक्रीज लेवल में, ठीक है। हीमोलाइटिक एनीमिया, यदि HbA1C कम होगा तो बढ़ेगा नहीं, कम की बात कर रहा हूँ मैं आपसे। यदि हीमोलाइटिक एनीमिया हो सकता है आपको, क्रोनिक क्रोनिक ब्लड लॉस, बहुत समय से ब्लड की कमी आती आए जा रही हो आए जा रही हो। क्रोनिक रीनल फेलियर, अगर मान लीजिए आपको बहुत समय से आपकी किडनी ख़राब होने होना, मतलब जब बहुत समय से ख़राब होते आ रही हो, डैमेज होते आ रही हो आपकी किडनी, तो हम पता कर पाते हैं। प्रेगनेंसी, गर्भवती महिलाओं में भी HbA1C का लेवल कम हो जाता है, इसलिए प्रेगनेंसी के ड्यूरिंग भी HbA1C का टेस्ट करवाना चाहिए, ठीक है। तो याद रखिएगा डिक्रीज लेवल मतलब जब HbA1C की मात्रा कम हो जाती है तो हीमोलाइटिक एनीमिया हो सकता है, क्रोनिक ब्लड लॉस, बहुत पुरानी बीमारी ब्लड से रिलेटेड, क्रोनिक रीनल फेलियर, आपकी किडनी में कोई खराबी आ गई हो, प्रेगनेंसी गर्भवती महिलाओं में ये कम हो जाता है टेस्ट की मात्रा, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे बढ़ता हूँ। इंक्रीज लेवल कब बढ़ जाता है, अभी मैंने बताया आपको कि कब कम होगा, अब मैं बताऊंगा कब बढ़ जाएगा। इंक्रीज लेवल ऑफ हीमोग्लोबिन कब बढ़ जाता है, प्री डायबिटिक पेशेंट, डायबिटीज़ होने वाली हो तब, या फिर हाईली डायबिटिक पेशेंट, वो डिपेंड करता है कितनी मात्रा आई है HbA1C की, उस हिसाब से हम बता पाएंगे। तो यदि बढ़ेगा तो डायबिटीज़ हो सकती है मरीज को। और iron deficiency anaemia, iron deficiency anaemia एक ऐसा एनीमिया जिसमें हमारे शरीर में आयरन की कमी हो जाती है, इसलिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो हीमोग्लोबिन है आपके दो भागों से मिलकर बना है, आयरन प्लस ग्लोबिन, ठीक है। तो ग्लोबिन प्रोटीन है, आयरन जिसे हीम बोलते हैं अपन, तो यदि हीम की कमी आ जाती है तो हम इस टेस्ट के थ्रू डिटेक्ट कर पाते हैं। तो याद रखिएगा जब आपका HbA1C की मात्रा बढ़ जाती है तब डायबिटीज़ हो सकता है, प्री डायबिटीज़ हो सकता है और आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया भी देखा जा सकता है। How to control HbA1c, HbA1c को नियंत्रित कैसे कर सकते हैं हम लोग? HbA1c को नियंत्रित करने के लिए डेली एक्सरसाइज, रोज़ एक्सरसाइज और योगा करें, ठीक है। डेली हम लोग योगा करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे तो डेफिनेटली वो HbA1c का वैल्यू नॉर्मल आएगी, डायबिटीज़ में रिलीफ लगेगा। इसके अलावा कंट्रोल शुगर, शुगर कम ले, शुगर की मात्रा पे कंट्रोल करें क्योंकि ग्लूकोज लेवल ऑलरेडी बढ़ रहा है तो हम लोग इसके थ्रू मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। और प्रॉपर चेकअप, प्रॉपरली चेकअप करवाना चाहिए, डॉक्टर को दिखाना चाहिए, एंडोक्राइनोलॉजिस्ट को, तो ताकि वो इजीली डिटेक्ट कर सके चीज़ों को, मेडिसिन प्रोवाइड कर सके। टेकिंग प्रोटीन डाइट, ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट ना लेकर, शुगर ना लेके हमें प्रोटीन, हैवी प्रोटीन डाइट को लेना चाहिए क्योंकि प्रोटीन हमें एनर्जी भी देगा, साथ साथ में ग्लूकोज की लेवल भी मेंटेन करेगा। Thank you for watching Indian medical lecture. अगर आपको वीडियो पसंद आया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए।